दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपकी जो प्राइमरी टीचर, जो कि मध्य प्रदेश के द्वारा प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के द्वारा जो आयोजित की जाने वाली एग्ज़ाम है सितंबर के माह में, उसकी हिंदी हम आज से स्टार्ट करने जा रहे हैं। लेकिन आपकी हिंदी में आपको पढ़ाऊँ उसके पहले आपको यह भी जानना आवश्यक है कि आपको पढ़ना क्या है, है ना। कुछ भी हम अगर उठा के पढ़ लेंगे तो आपको पता तो रहना चाहिए। तो मैं हमेशा कोई भी चीज़ स्टार्ट करता हूँ उसके पहले आपके सिलेबस से आपको रूबरू करवाता हूँ, उसके बाद में आपकी स्टडी कंप्लीट करवाता हूँ। तो चलिए, सितंबर में एग्ज़ाम होने वाली ये रूल बुक हमारी जब आई थी, एग्ज़ाम के फॉर्म डलने चालू हुए थे तब आई थी। तो मैंने इसी के हिसाब से टॉपिक वाइज आपकी पर्यावरण कंप्लीट करवाई है और जितने भी हमने प्रीवियस ईयर के चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी के क्वेश्चन वो कंप्लीट कर लिए हैं। जो मुझसे पहले से पढ़ने वाले हैं वो अच्छे से जानते हैं कि हमने किस तरह से पढ़ाई की है। अब हम यहाँ सिलेबस पर थोड़ा सा ध्यान देते हैं कि हिंदी में आपको क्या पढ़ना है। अगर हम प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन लगाते हैं, high school teacher eligibility test जो हुई थी उसका और middle school teacher eligibility test जो हुआ था उसका, तो उसका सिलेबस, उन दोनों का सिलेबस बिल्कुल डिफरेंट है। तो उसके अनुसार यदि हम उनके क्वेश्चन लगाते भी हैं तो उसका हमारे हमें कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो ये ज़रूरी है कि हम पहले सिलेबस की ओर ध्यान दें। तो मैं सबसे पहले आपको हिंदी की तरफ ले चलता हूँ इसमें कि आपसे क्या कहा गया है। इसमें तीस क्वेश्चन से आपका संबंध है। तो देखिए यहाँ पर जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पर भाषाई समझ अवबोध जो है और यहाँ पर भाषाई विकास हेतु निर्धारित शिक्षा शास्त्र, यहाँ पर बात की गई है हिंदी पेडागोजी की। और यहाँ पर आपके पंद्रह नंबर की गद्य पद्य की बात की गई, यानी कि आपको एक अपठित गद्यांश आएगा और एक अपठित पद्यांश आएगा, उसमें आपके पंद्रह प्रश्न बनेंगे। यहाँ पर इसमें समझाया गया है कि भाषाई समझ अवबोध, यानी कि आपको पढ़ना है, पढ़ने के बाद आपको नीचे दिए क्वेश्चंस का आंसर देना है, जैसा कि आपका middle school teacher eligibility test में क्वेश्चन आए थे, लेकिन उसमें सभी क्वेश्चन ये नहीं थे। उनमें संधि, समास, आपके हिंदी में जो भी ग्रामेटिकल पोर्शन वो सब उनमें आया था। लेकिन इसमें यहाँ पर कहीं भी ऐसा नहीं लिखा है कि आपका ग्रामेटिकल पोर्शन आएगा। लेकिन फिर भी हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करेंगे तो वो ज़रूरी है कि हम इसमें कवर कर लेंगे। दूसरी बात यह कि हम गद्यांश पद्यांश पढ़ेंगे, उसके बाद उनके आए हुए क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद हम हिंदी की पेडागोजी करेंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पर इसमें और कुछ नहीं दिया गया है। पेडागोजी में भाषा सीखना और ग्रहणशीलता, शिक्षण के सिद्धांत, सुनना, बोलना, भाषा के कार्य, बच्चों बच्चे भाषा का प्रयोग कैसे करते हैं, यही हमें इसमें हिंदी पेडागोजी में सीखना है। और यदि बात करें कि हमें हिंदी में क्या पढ़ना है, जो पंद्रह क्वेश्चन के आएंगे तो हमें गद्यांश पद्यांश पढ़ना है, वो भी अपठित। उसके अलावा हम जो ग्रामेटिकल पोर्शन है आपका उस पर कम ध्यान देंगे, क्योंकि यहाँ पर उसका किसी प्रकार से जिक्र नहीं किया गया है। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई कि हम किस तरह से पढ़ेंगे। और यदि आप मुझे कमेंट्स कर देंगे इसमें नीचे कि नहीं सर हमें तो पूरा ग्रामेटिकल सारे एमसीक्यू करवाओ आप तो पिछले middle school teacher eligibility test के और high school teacher eligibility test के, तो मैं वो करवा दूंगा। लेकिन ज़रूरी यह है कि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। बाकी पढ़ने में तो हम कुछ भी पढ़ेंगे, लेकिन ज़रूरी है कि आपको पता रहे कि क्या पढ़ना चाहिए।
तो यही मैं आपको बताने के लिए मैंने ये आपका रूल बुक निकाला था और आपको दिखाने के लिए, और इसकी सितंबर में एग्जाम है तो आज से हम कंटिन्यू करेंगे। रोज़ शाम को सात बजे आपका हिंदी का वीडियो आएगा वर्ग तीन का, और यही हिंदी आपको एसआई में भी काम आएगी। तो जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और इसकी पीडीएफ मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और ये टेलीग्राम चैनल पर मैं अपलोड कर दूंगा, वहाँ यदि आपने ज्वाइन नहीं किया तो वो भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तो वहाँ मैं आपको इन सबकी पीडीएफ जो भी हम रोज़ाना पढ़ेंगे वो आपको अगले दिन उसमें अवेलेबल हो जाएगी विथ आंसर। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो के लिए इतना ही। मिलते हैं शाम के सात बजे के हिंदी की वीडियो में।